Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम एक नए वीडियो अशोक मौर्य के साथ आपके सामने प्रस्तुत हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हम अशोक मौर्य का प्रारंभिक जीवन एवं उसकी मृत्यु के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिले और इतिहास से संबंधित जानकारी आप तक पहुंच सके। तो देखिएगा, पढ़ते हैं अशोक मौर्य। तो अशोक मौर्य को पढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमने चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, मगध मगध साम्राज्य, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ा है, तो आप प्लेलिस्ट में देखिएगा, ये सब आपको वहाँ पे मिलेंगे। तो देखिएगा, जो अशोक मौर्य ये बिंदुसार का बेटा था और ये इतिहास में अशोक महान के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं। बिंदुसार की मृत्यु के बाद उसका सुयोग्य पुत्र अशोक विशाल मौर्य साम्राज्य की गद्दी पर बैठा। अशोक विश्व इतिहास के उन महानतम सम्राटों में अपना सर्वोपरि स्थान रखता है जिन्होंने अपने युग पर अपने व्यक्तित्व की छाप लगा दी है तथा भावी पीढ़ियां जिनका नाम अत्यंत श्रद्धा एवं कृतज्ञता के साथ स्मरण करती हैं। निसंदेह उनका शासनकाल भारतीय इतिहास के उज्ज्वलतम पृष्ठ का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक है, अशोक के बहुत से अभिलेख प्राप्त हुए हैं, लेकिन हमें उसके प्रारंभिक जीवन के लिए मुख्यतः बौद्ध साक्ष्यों जिसमें दिव्यावदान तथा सिंहली अनुश्रुतियों पर ही निर्भर रहना पड़ता है। इनसे ऐसा पता चलता है कि अशोक अपने पिता के शासनकाल में अवंती अर्थात उज्जयिनी का उपराजा अर्थात वाइसराय था। ये क्वेश्चन कई बार पूछते हैं एग्जाम में कि अशोक है वह अपने पिता बिंदुसार के शासनकाल में कहाँ का उपराजा था, सॉरी <coughs> वो है अवंती अर्थात उज्जयिनी का। बिंदुसार की बीमारी का समाचार सुनकर वह है पाटलिपुत्र आया। सिंहली अनुश्रुतियों से पता चलता है कि उसने अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या कर राज सिंहासन प्राप्त किया, परंतु उत्तराधिकार के इस युद्ध का समर्थन स्वतंत्र प्रमाणों से नहीं होता है। सिंहली अनुश्रुतियों में दी गई कथाएं प्रमाणिक नहीं हैं तथा अशोक के अभिलेखों के साक्ष्य से उनमें से अधिकांश का खंडन हो जाता है। उदाहरण के लिए अशोक के अभिलेखों में अशोक को अपने निन्यानवे भाइयों का हत्यारा बताया गया है, परंतु अशोक के पांचवें अभिलेख में उसके जीवित भाइयों के परिवार का उल्लेख मिलता है। अभिलेख के साक्ष्य से ये भी ज्ञात होता है कि अशोक के शासन के तेरहवें वर्ष में उसके अनेक भाई तथा बहन जीवित थे जो साम्राज्य के विभिन्न भागों में निवास करते थे।
उसके कुछ भाई विभिन्न प्रदेशों के वाइसराय भी थे। पुनः बौद्ध ग्रंथ अशोक के बौद्ध होने के पूर्व के जीवन को हिंसा, अत्याचार तथा विर्दयता अर्थात निर्दयता से युक्त बताते हैं और उसे चंड अशोक कहते हैं। परंतु ऐसे विवरणों की सत्यपरता संदेहात्मक है। संभव है बौद्ध लेखकों ने अपने धर्म की प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए अशोक के प्रारंभिक जीवन के विषय में ऐसी बातें अपने मन से बनाई हों। दिव्यावदान में अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी अर्थात अग्रमहिषी थी। कुछ विद्वान उसे सेल्युकस की कन्या से उत्पन्न बताते हैं, परंतु इस विषय में निश्चित रूप से कुछ भी कह सकना कठिन है। सिंहली परंपराओं से पता चलता है कि उज्जयिनी जाते हुए अशोक विदिशा में रुका, जहां उसने एक श्रेष्ठ की पुत्री देवी के साथ विवाह कर लिया। महाबोधि वंश में उसका नाम वेदिस महादेवी मिलता है तथा उसे शाक्य जाति का बताया गया है। उसी से अशोक के पुत्र महेंद्र तथा पुत्री संघमित्रा का जन्म हुआ था तथा उसे शाक्य जाति का विवरण मिलता है और वही उसकी पहली पत्नी थी। दिव्यावदान में उसकी एक पत्नी का नाम तिष्यरक्षिता मिलता है। उसके लेख में केवल उसकी पत्नी करुवाकि का ही नाम है। सिंहली परंपराओं में उन्हें सुमन तथा तिष्य कहा जाता है। इसके अलावा उसके और भी भाई बहन रहे होंगे। ऐसा प्रतीत होता है कि इन राजकुमारों के पारस्परिक संबंध सौहार्दपूर्ण नहीं थे। कुछ कथाओं के अनुसार बिंदुसार स्वयं अशोक को राजा न बनाकर सुसीम को राजगद्दी देना चाहता था। बौद्ध परंपराएं इस बात की पुष्टि करती हैं कि अशोक ने बिंदुसार की मृत्यु के बाद अमात्यों की सहायता से राजगद्दी हत्या ली तथा उत्तराधिकार के युद्ध में अन्य सभी राजकुमारों की हत्या कर दी। उत्तरी बौद्ध परंपराओं के अनुसार अशोक को अपनी आंतरिक स्थिति सुदृढ़ करने में चार वर्षों का समय लग गया। इसी कारण राज्यारोहण के चार वर्षों बाद अर्थात दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में अशोक का विधिवत राज्याभिषेक हुआ। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में कि अशोक महान है, उसका विधिवत राज्याभिषेक कब हुआ? दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में। उसके अभिलेखों में अभिषेक के काल से ही राज्य गणना की गई। अशोक दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व के लगभग मगध के राज सिंहासन पर बैठा। उसके अभिलेखों में सर्वत्र उसे देवानाम प्रिय, देवानाम प्रियदर्शी, देवताओं का प्रिय अथवा देखने में सुंदर तथा राजा आदि की उपाधियों से संबोधित किया गया है। तो अशोक के जो अभिलेख हैं उन, उनमें अशोक को देवानाम प्रिय, देवानाम प्रियदर्शी, राजा इन उपाधियों से संबोधित किया गया है। इन उपाधियों से उसकी महत्ता सूचित होती है। मास्की तथा गूजर्रा के लेखों में उसका नाम अशोक मिलता है। तो अशोक का नाम अशोक कौन से अभिलेखों में मिलता है? मास्की और गूजर्रा में, ठीक है। पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन कहा गया है और जो पुराण है उनमें अशोक को अशोक वर्धन कहा गया है। तो ये तो था अशोक के जो प्रारंभिक जीवन काल के बारे में जानकारी। अब अपन पढ़ते हैं मौर्य शासक अशोक की मृत्यु कब हुई। देखिएगा, अशोक राजकीय कोष से बहुत अधिक धन बौद्ध संघ को देने लगा, जिसका उसके अमात्यों ने विरोध किया। एक बार जब वह कुकुटाराम विहार को कोई बड़ा उपहार देने वाला था, उसके अमात्यों ने राजकुमार संप्रति को उसके विरुद्ध भड़काया। संप्रति ने भांडागारिक को सम्राट की आज्ञा अनुसार कोई भी धनराशि संघ को न देने का आदेश दिया। सम्राट के निर्वाह के लिए दी जाने वाली धनराशि में भी भारी कटौती कर दी गई तथा उसके निर्वाह के लिए केवल आधा आंवला दिया जाने लगा। अशोक का प्रशासन के ऊपर वास्तविक नियंत्रण न रहा तथा अत्यंत ही दुर्भाग्य परिस्थितियों में इस महान सम्राट का अंत हुआ। ऐसा बताया जाता है कि भाई जो अशोक है, कलिंग युद्ध के बाद ये बहुत ज़्यादा दानवीर हो गया था और इसका ये अपने राजकोष को एकदम से इसने खाली कर दिया था दान दे देकर, तो अंत में इसके पास खाने के लिए अन्न भी नहीं बचा था, ऐसा बताया जाता है। तो दिव्यावदान के इस कथा की पुष्टि थोड़े बहुत संशोधन के साथ तिब्बती लेखक तारानाथ तथा चीनी यात्री वेहनसांग ने भी की है। विदेशी यात्रों यात्रियों का यात्रा वृत्तांत के बारे में हमने पहले पढ़ा हुआ, वहाँ देखिएगा इसके बारे में। पुराणों के अनुसार अशोक ने कुल सैंतीस वर्षों तक शासन किया। उसकी मृत्यु दो सौ सैंतीस ईसा पूर्व में हुई थी। तो इस वीडियो में हमने मौर्य शासक अशोक के बारे में जीवन, उसका प्रारंभिक जीवन कैसा था और फिर उसका अंत कैसे हुआ, उसकी मृत्यु कब हुई, इन सब बातों के बारे में पढ़ा। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।